बेगबॉस सीजन 14 से जुड़ी बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है बेगबॉस सीजन 14 के घर से एक और सदस्य बेगर हो चुका है हम आपको बता देना चाते हैं कि 21 फरवरी को बेगबॉस सीजन 14 का फिनाल होने वाला है और बच गये हैं सिर्फ और सिर्फ तीन हपते और साथी साथ ऐसे में विकाज गुपता Back Boss Season 11 के Mastermind और Back Boss Season 14 में contestant के तौर पर आए विकाज गुपता, Back Boss Season 14 के घर से बाहर हो चुके हैं, बेकर हो चुके हैं हम आपको बता देना चाते कि सबते गर से बेकर होने के लिए चार सदस्या, नॉमिनेटेड से राहूल किष्णवेजे, विकास गुपता, निक्की तंबोली और देबॉलीना भटाचाजी जो की एजाज खान के प्रॉक्सी के रूप में आई हैं, ये चारों नॉमिनेटेड थे, अब इन चारों नॉमिनेटेड सदस्यों में लेटेश्ट वोटिंग ट्रेंट के अधार पर भी विकास गुपता को सबसे कम वोट मिलेते, और साथी साथ सारे के सारे पोल यही कह रहेते कि विकास गुपता बिग बॉस सीजन 14 के घर से बाहर हो सकते हैं, लेकिन अब पूरी तरह से कनफॉर्म निकल कर साम आईए, उसके एक़ॉर्डिग विकास गुपता बिग बॉस सीजन 14 के घर को छोड़ कर बाहर रहा चुके हैं, ऐलिमनेट हो चुके हैं विकास गुपता, हालाकि विकास गुपता के पास जोकर कार्ड था, विकास गुपता अपने जोकर कार का इस्तमाल कर सकते थे, लेकिन बिग बॉस का खेल है ये दोस्तों बिग बॉस ने विकास गुपता को अपने जोकर काड का इस्तमाल नहीं करने का मौका नहीं दिया और साती साथ वो ऐलिमिनेट हो गए बिग बॉस सीजन 14 की खर से हम आपको बता देना चाहते हैं कि सल्मान खान साती साथ वोटिंग ट्रेंट के बारे में भी बताएंगे और राहूल कृष्ण वैद्यो को सबसे ज़्यादा वोट मिला है इसके बारे में भी डिसकास करेंगे वेल दोस्तों बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही हैं इस वक्की विकास गुपता वेकबॉस सीजन 14 के घर को छोड़ कर बाहर आ चुके हैं बड़ी खबर इस वक्की सोचा हम आप सबी दर्श्कों के साथ शेयर कर लें अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को कमेंट करें लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना बुले तब तक ले बने रहे हैं यूटूब चैनल के साथ विक टिवी न्यूस की रिपोर्ट